Hey hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों, आज इस वीडियो में बताने वाला हूं top 10 law colleges in India and also giving information about वो कॉलेज कौन-कौन सा कोर्स ऑफर करता है, पर्टिकुलर कोर्स के लिए कितना सीट होने वाली है उस कॉलेज में, फीस क्या है उस कॉलेज का, placement package कैसा है उस कॉलेज का, लाइक हाईएस्ट placement package कितना गया है, एवरेज placement package कितना गया है और कितना परसेंट चांस है कि आपको उस कॉलेज में प्लेसमेंट मिल जाएगा, कौन से एंट्रेंस एग्जाम से आप उस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो और एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन कैसे करें, सब एकदम डिटेल में एकदम बताने वाला हूं। बस आप वीडियो को ध्यान से और लास्ट तक देखिएगा। और एक ही रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जो नंबर वन है वो है national law school of India university. ये यूनिवर्सिटी आपको L L B three years, L L B five years, L L M, P H D in law course provide करता है। इस यूनिवर्सिटी में एल एल बी थ्री इयर्स के लिए साठ सीट है, एल एल बी फाइव इयर्स के लिए एक सौ अस्सी सीट और एल एल एम के लिए सेवेंटी फाइव सीट है। अगर आप फीस की बात करें तो चलिए इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं। इसका देख सकते हो, ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, national law school of India university Bengaluru लिखा हुआ है। एल एल बी थ्री इयर्स के लिए जनरल के लिए जो फीस है वो है two lakh eighty eight thousand eight hundred fifty five rupees per annum. L L B five years के लिए भी सेम वही है, two lakh eighty eight thousand eight hundred fifty five rupees. L L M के लिए जो फीस है वो है two lakh eighteen thousand eight hundred seventy five rupees. और पी एच डी कैंडिडेट के लिए भी दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो, हो इंडियन कैंडिडेट के लिए ये पूरा फीस है और फॉरेन नेशन कैंडिडेट के लिए ये नीचे ऑलरेडी दिया हुआ है। ओवरऑल ये यूनिवर्सिटी बहुत अच्छा है, टॉप यूनिवर्सिटी है और प्लेसमेंट का चांसेस बहुत ज़्यादा है। पचासी परसेंट से निन्यानवे परसेंट चांसेस है कि आपका प्लेसमेंट हो ही जाएगा अगर आप अच्छे से पढ़ाई करते हो तो। Highest placement package eighteen lakh per annum गया है और लोएस्ट placement package बारह लाख पर एनम गया है। ये यूनिवर्सिटी बेंगलुरु में है। अगर आप इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो, national law school of India university में एडमिशन लेना चाहते हो तो CLAT entrance exam देना पड़ता है। अगर आप क्लैट का अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हो, अच्छा मार्क्स लाना चाहते हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा अनअकैडमी से प्रिपरेशन करिए। मैं रीज़न भी बता देता हूं क्यों मैं आपको अनअकैडमी सजेस्ट कर रहा हूं। देखो, अगर आप कोई लोकल टीचर या क्लासेस से प्रिपरेशन करते हो तो किसी दिन नहीं जाओगे तो वो मिस हो जाएगा आपका, और वो आपका बार बार टेस्ट नहीं लेगा कि आपको कौन सा सब्जेक्ट में अच्छे हो कौन से सब्जेक्ट में अच्छे नहीं हो, क्योंकि बार बार टेस्ट लेते हैं तो हमें पता चलता है कौन से सब्जेक्ट में हम अच्छे हैं कौन से सब्जेक्ट में अच्छे नहीं हैं, और कोई टीचर का हमें समझ में भी नहीं आता है। पर अनअकैडमी का ऐसा नहीं है, अनअकैडमी पे आपने एक बार सब्सक्रिप्शन ले लिया तो इंडिया के टॉप एजुकेटर से आपको पढ़ने का मौका मिलता है, लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस रहता है। अगर आप कोई इशू के चलते लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस मिस भी कर दिए ना तो रिकॉर्डेड लेक्चर रहता है, आप नोट्स एक्सेस कर सकते हो कोई भी एजुकेटर का। और एवरी फोर्थ सेशन ना आपका डाउट सॉल्विंग सेशन रहता है। जैसे लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस में भी आपका डाउट सॉल्व होगा, पर every fourth session specially doubt session रहता है, तो आपका पूरा डाउट एकदम क्लियर हो जाता है। अपडेटेड स्टडी मटेरियल रहता है, प्रैक्टिस मॉक टेस्ट रहता है, वो भी पेपर वाइज, तो आपको पता चल सकता है कौन से पेपर में आप अच्छे हो, कौन से पेपर में अच्छे नहीं हो मॉक टेस्ट देने के बाद भी, तो आपको एकदम अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हो। ऑलरेडी बैचेस स्टार्ट हो गए हैं, Master Law Batch बहुत अच्छा बैच है, एक बार जाके देखो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक, एक बार वीडियो देखोगे एजुकेटर का आपको समझ में आएगा कितना ईजी वे में समझाते हैं आपको। 27 जनवरी को Master Law Batch स्टार्ट हो गया है, एक्सेल बैच भी स्टार्ट हो गया 28 जनवरी को। एकदम अगर आप अच्छे से मेहनत करते हो अनअकैडमी के साथ ना, तो आप क्लैट में बहुत अच्छा मार्क्स ला सकते हो, क्योंकि एकदम टॉप एजुकेटर इंडिया के हैं और एकदम ईजी वे में आपको समझा रहे हैं। तो फटाफट सब्सक्रिप्शन ले लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां पे। अगर मेरा रेफरल कोड यूज करोगे ना SMARTTIPS10, आपको 10% का ऑफ मिलेगा। एक तो एकदम अफोर्डेबल प्राइस है, उसमें भी आपको SMARTTIPS10 यूज करोगे तो 10% का ऑफ मिल जाएगा। तो प्राइस बढ़ने वाले हैं, फटाफट जाके सब्सक्रिप्शन ले लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। देखो दो टाइप के सब्सक्रिप्शन है, एक है प्लस और एक है आइकॉनिक्स। अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हो तो उसमें आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा, डेली लाइव क्लासेस रहेंगे और उसका रिकॉर्डेड लेक्चर भी आपको मिलेगा, स्टडी मटेरियल नोट्स भी आपको मिलेगा और लाइव टेस्ट और क्यूजेस रहेंगे, जिससे आपको एकदम आपका प्रिपरेशन एकदम तगड़ा हो जाएगा और स्ट्रक्चर courses रहेंगे। ये बेनिफिट आपको प्लस में मिलता है। अगर आप अपने प्रिपरेशन को नेक्स्ट लेवल तक लेके जाना चाहते हो तो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको ज़्यादा प्रायोरिटी दिया जाएगा क्लास में, और जो भी प्लस का फीचर्स है ना वो तो आइकॉनिक्स में रहेगा ही रहेगा, आपका प्लस में ही पूरा मतलब आपका जो भी डाउट रहे वो भी सॉल्व हो जाएगा, पर आइकॉनिक्स में आपको ज़्यादा वैल्यू दिया जाएगा, आपको ज़्यादा प्रायोरिटी दिया जाएगा। लाइव डाउट सॉल्विंग सेशन भी होगा आपके लिए और उसके बाद लाइव मेंटर सेशन भी होगा अकॉर्डिंग टू योर सब्सक्रिप्शन। आप वन टू वन उनसे बात कर सकते हो, अपना प्रॉब्लम बता सकते हो कि मैं टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पा रहा हूँ, ये ये प्रॉब्लम है, वो आपको एकदम गाइड कर सकते हैं, एक्सपीरियंस आपका शेयर कर सकते हैं और एक बेस्ट प्लान भी आपके लिए बता सकते हैं कि जिससे आप क्लैट में टॉप कर सकते हो। तो फटाफट जाके यार सब्सक्रिप्शन लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है और SMARTTIPS10 यूज़ करोगे तो 10% का ऑफ मिलेगा। एक तो कितना अफोर्डेबल प्राइस ही है, ऊपर से 10% का ऑफ और मिल जाएगा अगर आप SMARTTIPS10 यूज़ करते कर, कर लोगे तो, माफ़ करिएगा, SMARTTIPS10 यूज़ करोगे तो आपको 10% का और डिस्काउंट मिल जाएगा। प्राइस बढ़ने वाले हैं, फटाफट जाके सब्सक्रिप्शन ले लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है।
जो सेकेंड नंबर पे है वो है नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी। इस यूनिवर्सिटी में आपको L L B five years, L L M, P H D in law देखने को मिल जाएगा। एल एल बी फाइव इयर्स के लिए 81 seat है, एल एल एम के लिए 70 प्लस 10, मतलब समझ लो इसमें भी 80 seat है, पर 70 इंडियन के लिए, इंडियन स्टूडेंट के लिए है और 10 फॉरेन स्टूडेंट के लिए रिजर्व है। फीस की बात करें तो चलिए ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं। इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे मैं आ गया हूँ, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली आपको देखने को मिल जाएगा। आ, जस्ट मैं नीचे आता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर बी ए एल एल बी लिखा है, मतलब समझ सकते हो एल एल बी फाइव ईयर्स का ये फीस है, इंक्लूडिंग हॉस्टल फीस है। इसमें वन लाख एटी सिक्स थाउजेंड है। अगर आप हॉस्टल से नहीं रहते हो तो समझ जाइए कि प-, प-, पाँच हज़ार इसमें से निकाल दीजिए, पाँच दस हज़ार, तो आपको विदाउट हॉस्टल का फीस आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप एल एल एम की फीस की बात करें, आप देख सकते हो, मैं जूम कर देता हूँ, एल एल एम लिखा हुआ है, उसका देख सकते हो कैटेगरी में हॉस्टल के साथ और विदाउट हॉस्टल के साथ। अगर आप विदाउट हॉस्टल के साथ रहना चाहते हो तो one lakh thirty nine thousand है। अगर आप हॉस्टल के साथ रहना चाहते हो, मतलब हॉस्टल मतलब इंक्लूडेड होना चाहिए, तो one lakh eighty five thousand इसका फीस है। अगर आप मतलब बाहर रहना चाहते हो रेंट पे तो उसका one lakh thirty nine thousand fees भरी है और बाहर से आप रह सकते हैं। और इस यूनिवर्सिटी में भी प्लेसमेंट का चांसेस बहुत ज़्यादा है, 70 से 85% चांसेस है कि आपका प्लेसमेंट लग जाएगा। मीडियम सैलरी मतलब एवरेज सैलरी इस यूनिवर्सिटी की 15 लाख है, 15 लाख पर एनम है। मैं आपको देखिए देख सकते हो स्लाइड भी हो रही है, शिक्षा डॉट कॉम का पूरा आपको स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखा रहा हूँ। और ये यूनिवर्सिटी दिल्ली में है। अगर आप इस यूनिवर्सिटी में, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो तो ए I L E T देना का, A I L E T entrance exam आपको देना पड़ेगा। All India law entrance exam होता है, ये आपको देना पड़ेगा इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए। जो थर्ड नंबर पे है वो है नलसार यूनिवर्सिटी ऑफ लॉ। इस यूनिवर्सिटी में आपको एल एल बी फाइव इयर्स और एल एल एम दो कोर्स देखने को मिलेगा। एल एल बी फाइव इयर्स के लिए 120 seat होने वाली है इस यूनिवर्सिटी में। एल एल एम के लिए मुझे कोई डेटा मिला नहीं कितना seat है इस यूनिवर्सिटी में, तो इसके वजह से मैंने डैश रखा है। एक बार आप कॉल करोगे यूनिवर्सिटी में आपको वो लोग पूरा डेटा दे देंगे, या फिर 2-3 दिन बाद आप मुझे कमेंट करोगे ना तो भी मैं आपको बता दूंगा। अगर आप fees structure की बात करें तो चलिए मैं शिक्षा डॉट कॉम पे लेके चलता हूं आपको। ये बेसिकली मैंने ऑफिशियल वेबसाइट पे ढूंढ रहा था, मुझे कोई डेटा मिला नहीं, इसके वजह से मैं शिक्षा डॉट कॉम पे आपको बता रहा हूं। आपको जो एल एल एम के लिए फीस होने वाली है वो 50,000 से लेके 1.5 लाख तक होने वाली है, डिपेंड करता है आपके courses के ऊपर। और एल एल बी फाइव इयर्स के लिए, बी ए एल एल बी के लिए जो टोटल फीस होने वाली है वो eight lakh, eight point five five lakh होने वाली है। कोविड के चलते थोड़ा कम भी हुआ रहेगा, पर, अम, eight point five five lakh समझिए 5 साल का टोटल फीस है ये। पर इसका प्लेसमेंट रेट बहुत अच्छा है, प्लेसमेंट चांसेस बहुत ज़्यादा है इस यूनिवर्सिटी का। 85% से आपको 99% चांसेस रहता है कि आपका प्लेसमेंट हो ही जाएगा। इसका सैलरी पैकेज 75 लाख पर एनम गया है। और इसका जब हम एवरेज सैलरी देखें, मीडियम सैलरी देखें तो 16.5 लाख गया है। ये यूनिवर्सिटी हैदराबाद में है। अगर आप इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो तो आपको CLAT entrance exam देना पड़ेगा और अच्छा मार्क्स लाना पड़ेगा।
जो फोर्थ नंबर पे है वो है West Bengal National University of Judicial Science. ये यूनिवर्सिटी में आपको एल एल बी 5 इयर्स और एल एल एम दो कोर्स प्रोवाइड करता है। एल एल बी 5 इयर्स के लिए इस यूनिवर्सिटी में 127 सीट है और एल एल एम के लिए 84 सीट है। फीस की बात करें तो एल एल एम के लिए टोटल फीस 68 के है, मतलब 68,000 है अकॉर्डिंग टू शिक्षा डॉट कॉम। और बी ए एल एल बी मतलब एल एल बी 5 इयर्स के लिए टोटल फीस 1.6 लाख है। अगर आप, अ, प्लेसमेंट का देखें तो इस यूनिवर्सिटी में एक नंबर प्लेसमेंट है यार, सबसे ज़्यादा प्लेसमेंट चांसेस रहता है 79% से 95%। देखो प्लेसमेंट डिपेंड करता है आपके मेहनत के ऊपर, ऐसा नहीं देखो टॉप वाले बच्चे भी प्लेसमेंट नहीं पाते क्योंकि वो मेहनत नहीं करते एट द लास्ट। अगर आप मेहनत करते हो तो आपको आराम से प्लेसमेंट मिल सकता है। एक ही चीज़ देखना है, कंपनी आ रही है क्या, अगर कंपनी आती है प्लेसमेंट होता है, बस आप मेहनत करो आपका प्लेसमेंट हो जाएगा। हाईएस्ट प्लेसमेंट 46 लाख गया है इसका और ये यूनिवर्सिटी कोलकाता में है। अगर यूनि-, इस यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेना चाहते हो तो CLAT entrance exam आपको देना पड़ेगा। जो फिफ्थ नंबर का कॉलेज है वो है Indian Institutes of Technology Kharagpur. I hope इस कॉलेज को आप जानते रहोगे। बेसिकली ये बीटेक के लिए कॉलेज फेमस है, पर ये आपको एल एल बी 3 इयर्स और एल एल एम दो कोर्स प्रोवाइड करता है और इसका placement package बहुत ही अच्छा है। 70 से 80 मतलब 70% से 85% चांसेस रहता है आपका प्लेसमेंट हो जाएगा। एवरेज placement package इसका 8.5 लाख गया है। आप मुझसे पूछोगे कि सर आपने, अ, इस एल एल बी 3 इयर्स के लिए और एल एल एम के लिए कितना सीट है इस कॉलेज में ये नहीं बताया, और फीस क्या है इस कॉलेज का ये नहीं बताया। इसका आंसर ये है कि मुझे ऑफिशियल डेटा कोई मिला नहीं, इसके वजह से मैं अभी तक नहीं बताया, पर एक दो दिन में आपको कमेंट में मैं पिन करके बता दूंगा, डोंट वरी अबाउट इट। ये कॉलेज आपको खड़गपुर में देखने को मिलेगा और जो इस कॉलेज में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो ये खुद का एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराता है, वो आपको देना पड़ेगा। एल एल बी के लिए एल एल बी का वो, अ, एंट्रेंस एग्जाम आपको देना पड़ेगा और एल एल एम के लिए एल एल एम का एंट्रेंस एग्जाम आपको देना पड़ेगा। जो सिक्स नंबर पे है वो है गुजरात नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी। ये यूनिवर्सिटी आपको एल एल बी 5 इयर्स और एल एल एम दो कोर्स प्रोवाइड करता है। एल एल बी 5 इयर्स के लिए बेसिकली बी एल एल बी 5 इयर्स के लिए 198 सीट है और एल एल एम के लिए 61 सीट है। फीस की बात करें तो L L L L B 5 years के लिए टोटल फीस बता रहा हूँ, टोटल 5 साल का फीस 8.92 लाख है और एल एल एम का टोटल फीस 1.52 लाख है। प्लेसमेंट चांसेस भी इस यूनिवर्सिटी का बहुत ही अच्छा है, 79% से 95% चांसेस रहता है कि आपका ऐसा प्लेसमेंट हो ही जाएगा अगर आपकी गलती ना हो तो। गलती इन द सेंस आप पढ़ाई नहीं कर रहे हो ठीक से, आपका, आपको मार्क्स अच्छा नहीं आ रहा है ठीक से, तो क्या होगा यार। तो प्ला-, पढ़ाई अगर अच्छे से करोगे तो प्लेसमेंट का चांसेस बहुत अच्छा है इस यूनिवर्सिटी का। बस एवरेज प्लेसमेंट आपका, एवरेज placement package आपका 15 लाख पर एनम है, 15 लाख पर एनम एवरेज की बात कर रहा हूं आपका। ये आपको यूनिवर्सिटी गांधीनगर में देखने को मिलेगा। अगर आप इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो तो आपको CLAT entrance exam देना पड़ेगा।
जो सेवन नंबर का कॉलेज है वो है जामिया मिलिया इस्लामिया। ये कॉलेज आपको L L B five years और एल एल एम दो कोर्स प्रोवाइड करता है। एल एल बी फाइव इयर्स के लिए इस कॉलेज में 120 सीट है और एल एल एम के लिए 60 सीट है। फीस की बात करें तो एल एल एम के लिए अकॉर्डिंग टू शिक्षा डॉट कॉम एल एल एम के लिए 17,400 फीस है, टोटल फीस की बात कर रहा हूँ हाँ। और एल एल बी फाइव इयर्स के लिए 52,000 है। अगर प्लेसमेंट रेट की बात करें तो प्लेसमेंट चांसेस इसमें 60% से 75% रहता है कि आपको प्लेसमेंट मिल जाएगा। हाईएस्ट प्लेसमेंट 2020 में 41 लाख गया है, माइक्रोसॉफ्ट ने लेके गया है और एवरेज प्लेसमेंट 5 एल पी ए है। ये कॉलेज आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिल जाएगा। और अगर आप इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो तो जे एम आई एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है, जामिया मिलिया इस्लामिया एंट्रेंस एग्जाम, उसके थ्रू ही इस कॉलेज में आपको एडमिशन मिल सकता है। जो 8 नंबर पे है वो है नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी जोधपुर। ये यूनिवर्सिटी आपको L L B five years, L L M, P H D in law course provide कराता है। एल एल बी फाइव इयर्स के लिए ये यूनिवर्सिटी में 120 सीट है, एल एल एम के लिए 160 सीट है। अगर आप फीस की बात करें तो अकॉर्डिंग टू शिक्षा डॉट कॉम एल एल एम का टोटल फीस है 1.99 लाख, समझ लो कि 2 लाख के करीब एल एल एम का फीस है। और एल एल बी फाइव इयर्स का फीस 12.29 लाख है, मतलब समझ लो अप्रोक्सीमेट बारह लाख तीस हजार समझ सकते हो आप, उसका टोटल फीस है अकॉर्डिंग टू शिक्षा डॉट कॉम। ये 5 साल की फीस बता रहा हूँ आपको। प्लेसमेंट चांसेस इस यूनिवर्सिटी में आपको 70 से 80% रहता है। मैं एक बार फिर से आपको रिपीट कर रहा हूँ, अगर आप अच्छे से मेहनत करते हो तो आपको प्लेसमेंट से कोई नहीं रोक सकता यार, बस आपको अच्छे से मेहनत करना है। आपको ये यूनिवर्सिटी जोधपुर में देखने को मिलेगा। अगर आपको ये यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है तो CLAT entrance exam में अच्छा मार्क्स आना चाहिए और CLAT entrance exam अच्छे मार्क्स से क्रैक हो जाना चाहिए आपको, तभी ये यूनिवर्सिटी में आपको एडमिशन मिल सकता है। जो 9 नंबर पे है वो है सिम्बियोसिस लॉ स्कूल। ये कॉलेज में आपको L L B five years, L L B three years और एल एल एम 3 कोर्स देखने को मिलेंगे। एल एल बी फाइव इयर्स के लिए 300 सीट है, एल एल बी थ्री इयर्स के लिए 60 सीट है और एल एल एम के लिए 80 सीट है। अगर आप फीस की बात करें तो एल एल एम का टोटल फीस है अकॉर्डिंग टू शिक्षा डॉट कॉम 1.68 लाख है, टोटल फीस हाँ बता रहा हूं मैं। एल एल बी थ्री इयर्स के लिए 7.3 लाख है और एल एल बी फाइव इयर्स के लिए टोटल फीस 18.18 लाख है, मतलब समझ लो अठारह अठारह लाख बीस हजार समझ सकते हो आप। और इसका प्लेसमेंट चांसेस 50% से 65% है। देखो कंपनी विजिट करती है यार, आप अगर आप मेहनत करोगे ना तो आप प्लेसमेंट पा सकते हो और प्लेसमेंट चांसेस चेंज भी होता है हर साल और प्लेसमेंट चांसेस का पैकेज बढ़ता भी है हर साल। इसका हाईएस्ट प्लेसमेंट है 16.6 लाख, मतलब समझ लो साढ़े सोलह लाख इसका हाईएस्ट पैकेज है।
ये एक कॉलेज आपको पुणे में देखने को मिलेगा। अगर आप इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो तो ये कॉलेज खुद का एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराता है, स्लैट कंडक्ट कराता है, SLAT entrance exam LLB five years के लिए और A I A T entrance exam LLB three years और एलएलएम के लिए एंट्रेंस एग्जाम होता है ए आई ए टी। तो अगर आप इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो तो स्लैट और A I A T entrance exam दे सकते हो। जो टेंथ नंबर का कॉलेज है वो है Kalinga institutes of industrial technology. ये कॉलेज आपको LLB five years, LLM, PhD in law courses provide कराता है। एलएलबी फाइव इयर्स के लिए इस कॉलेज में 240 seat है। एलएलएम के लिए मुझे कोई डेटा नहीं मिला, इसके वजह से मैंने डैश रखा है। अगर आप फीस की बात करते हो तो according to Shiksha dot com LLB five years का टोटल फीस है पंद्रह लाख पैंतालीस हजार और एलएलएम का जो टोटल फीस है दो लाख चालीस हजार। अगर प्लेसमेंट की बात करते हो इस कॉलेज में प्लेसमेंट चांसेस 80 से 90 परसेंट रहते हैं कि आपको प्लेसमेंट मिल जाता है। और इसका एवरेज प्लेसमेंट गया है एट लाख पर एनम। एवरेज की बात कर रहा हूँ, हाईएस्ट की नहीं, एवरेज प्लेसमेंट है एट लाख पर एनम। ये कॉलेज आपको भुवनेश्वर में मिलेगा, मतलब भुवनेश्वर में देखने को मिल जाएगा, वहीं पे स्थित है। अगर आप इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो तो ये खुद का एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराता है, K I I T double E, Kalinga institutes of industrial technology entrance exam. इस एग्जाम में अगर आप पास करते हो इस कॉलेज में एडमिशन आपको मिल जाएगा और अच्छा प्लेसमेंट भी इसका है, तो आपको अच्छे से प्लेसमेंट भी मिल जाएगा। I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। Thank you. चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो।